नमस्कार आप देख रहे हैं खबरे अभी तक और मैं हूँ आपके साथ शीनिव चर्मा हिमाचल लाइब में आपका स्वागत है चलिए सीधा रू करते हैं इस वक्की बड़ी खबर का जुनूरपूर से आ रही है रणबीर सिंग को हिमाचल गौरव और राश्रिय पुरसकार देने की सिफारिश की गई है आपको बता दे कि विधायक राकेश पठानिया की ओर से ये सिफारिश की गई है कि रणबीर को जो सम्मान दिया जाए साथी बस दुरगटना के बाद रणबीर ने सबसे पहले सूचना दी थी जिसके चलते उनकी ओर से सिफारिश की गई है कि उन्हें सम्मान दिया जाए और दुरगटना ग्रस्त स्कूल बस में ये बच्चा सवार था और पांचवी कक्षा का ये बच्चा है आपको बता दे कि रणबीर को सम्मान देने की सिफारिश जो है राजकिया गौरव देने की सिफारिश की गई है राकेश परथानिया की ओर से तो रणबीर सिंग को हिमाचल गौरव और राश्ट्रिया सम्मान देने की सिफारिश की गई है राकेश परथानिया की ओर से बड़े खबा इस वक्ति आपको दे रहे है नूरपूर से जहां पर रणबीर सिंग को हिमाचल गौरव और राश्ट्रिया पुरस्कार देने की स सिफारिश विधायक राकेश पठानिय के ओर से की गई है आपको बता दे कि सबसे पहले जानकारी इस बच्चे ने बस दुरगटना के बाद सबसे पहले सूचना दी थी और स्थानिय लोगों को उस बच्चे के ओर से बताया गया आपको बता दे कि दुरगटना गरस्त स्कू बस में ही ये बच्चा सवार था और अभी घायल अवस्ता में है आपको बता दे कि पांच्री का खुशा का ये बच्चा है जिसने सबसे पहले सूचना दी इस्थानी लोगों को सूचना दी जिसके बाद रहात बच्चाव कारे शुरू किया गया तो बड़े ख़वर इस वक जाले अमकर में सबस्थास सबस्तॡ ना बजर का अंकर में थे सरी से उपञाए चा सबस्काश से घजरू के इसपा को दोगा से अंकर पाहई से आटी को दो बड़े से दीए हंकर हमाईंटे तो फिर वन इससे द्लहर ना है छिए, पहले, अध़के, यह यह यहाई दीत्या ह अच्छा फिर उपन चड़ा फिर समग पर बताया कि वहां बस बीरी है तो बस दुर्गतना के बाद रंडबीर ने सबसे पहले सूचना दी थी जिस तरह किसे बच्चे ने बताया कि पहले वो घाला वस्ता में उपर चड़ा उसके बाद थानिय लोगों को उसकी ओर से सूचन जादूरी के लिए इसे पुरसकार दिया जाना चाहिए रणबीर सिंग को हिमाचल गौरव और राश्टे पुरसकार देने की सिफारिश की गई है विधायक राकेश पठानिया की ओर से तो बड़े खबर इस वक्की नूरपूर से आपको दे रहे हैं जहाँ पर बजदूर घटना के बाद रणबीर ने सबसे पहले सूचना दी थी स्थारिय लोगों को सूचित उसकी ओर से किया गया घायल अवस्ता में वो उपर चढ़ा और उपर चढ़कर सड़क से उसने स्थ हमारी लोगों को सूचित किया इसी खबर पर जादा जानकारी के लिए मनोज धिमान हमारे समवरता नूरपूर से फोलनाई पर जूर गहें मनोज जिस तरीके से रणबीर को हिमाचल गौरव और राश्ट्रिय पुरसकार देने की अपील की जा रही है राकेश पठानिया के जोर से इस खबर को लेकर क्या कुछ जानकारी और आपके पास है जी शीनम देखिए रनवीर जो दर्दनाक हाते वाली बस में सवार था उसको भगवान ने बचाया है जैसे ही बस निचे पल्टी और वो खिड़की से बाहर निकलाया था जिसने सारी जंता को सूचित कि यह बस गिर गई है और बड़ी हिम्मत करके जो है वी दरी चड़ाई चड़के उपर आया था उसने सारे गाउं को सूचित कि बस जो है वो गहरी खाई में गिर गई है उसके बाद वो भी घायल सा उसे भी अस्पिताल में भर्ती किया गया था जी और उसके बाद जो है उस होन कि बाब दूद ये फो मिटर ऊपर खाई को चड़ करके उपर आया था तो कहीं नगी सरकार जो है इस बच्चे को समानिस करना चाहती है क्योंकि इस बच्चे ने बड़ा ही दमखं दिखा कर एक हिम्मस बारी बात जो है और लोगों को सुचित किया था तो अब इसको समानिस क जब हाथा हुआ था हाथा है कि समय हम नूरपूर अस्पताल में मुझूद थे जहां हमारी बात जो है वो खबर अपने राकेश पठानी के साथ हुई थी तो उन्होंने कहा था उस समय जब मीडिया से रूब्रू हो रहे थे तो उन्होंने यही बात कही थे कि जो बच्चा सरकारित किया जाएगा सरकार किसमत से बात रखी जाएगी जी चलिए बबाश शुक्रिया मनोज धिमान तमाम जानकारी देने के लिए तो रणबीर जो है उन्हें राष्ट्रिय सम्मान देने की अपील की जा रही है राकेश पठानिय के ओर से उन्हेंट